Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh। कैसे हैं आप सब लोग व्यूअर्स? मैं राबिया इकबाल ख़ान हमेशा की तरह आप सब लोगों का अपने चैनल पे अपने किचन में वेलकम करती हूँ, खुश आमदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे अपने अपने घरों में। आज मैं आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ Mango Protein Shake की रेसिपी, जो कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और ये बहुत ही इजी है बनाना और इसमें कोई शक नहीं कि ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी भी है। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये बात आप सबसे बताना, शेयर करना कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हज कर लिया साल 2021 में, अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह तबारकल्लाह। और ये सब कुछ आप लोगों की दुआओं की वजह से हुआ है। तो बस दुआओं में याद रखिएगा और अल्लाह पाक हम सबको हिदायत और तकवा की ज़िंदगी दे और हमें दुनिया में तमाम जहानों के मुसलमानों को अल्लाह हज करने की खुश नसीबी अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं और रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो है एक आम जो है आ, मैंगो, जो भी आप आपके पास हो, जो भी आम जिस नाम का भी आम हो आपके पास, उसको आप छील लीजिए, उसके छिलके को निकाल दीजिए। और ये एक पीस मेरे पास बड़ा सा था, तकरीबन हाफ़ के जी के आसपास होगा ये। आम को मैंने काट के छोटे छोटे टुकड़ों में रख लिया है। अब यहाँ पे हम लेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। 50 ग्राम के आसपास मैंने लिया है पिस्ता, जिसको मैंने हल्का सा दरदरा कूट लिया है, मतलब हल्का सा ग्राइंड कर लिया है। और 50 ग्राम मैंने लिया है आलमंड यानी बादाम, 50 ग्राम मैंने काजू लिया है और 50 ग्राम ही मैंने अखरोट लिया है। अब इसको हम डाल देंगे मिक्सर में, जार में मिक्सर के, और इसको हम सबको डाल के हल्का सा चला लेंगे, थोड़ा सा दरदरा कर लेंगे, ठीक है। आ, पिस्ता हमने अभी नहीं डाला है, पिस्ता हम बाद में ऐड करेंगे। पहले हम इसको हल्का सा ग्राइंड करके पाउडर बना लेते हैं। आप चाहें तो इसको बारीक पाउडर बना सकते हैं, मैंने थोड़ा सा दरदरा रखा है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं किया है। अब इसको हम कभी बंद कर रहे हैं एक सेकंड में, कभी उसको चला रहे हैं, कभी बंद कर रहे हैं, कभी चला रहे हैं, इस तरह से हम इसको ग्राइंड कर लेंगे, ठीक है। अब ये देखिए इस तरह से ये पीस करके दिखाई दे रहा है। अब इसमें शुगर जो है, चीनी हम फोर टेबल स्पून डालेंगे, चार टेबल स्पून, और ये आप कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के हिसाब से कर सकते हैं। यहाँ पे वनीला एसेंस डाल देंगे वन टीस्पून। अब इसके अंदर हम दूध डालेंगे जितना हमें चाहिए, तो मैंने दो कप भर कर के दूध डाला है, आप चाहें तो इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ठंडा दूध का इस्तेमाल किया है। पिस्ता मैंने एक टेबल स्पून डाला है, बाकी का बचा हुआ बाद में डालेंगे। और मैंने आम जो काटा हुआ था वो भी डाल दिया है। अब इन सब को हम डाल करके ग्राइंड कर लेंगे अच्छे से, और थोड़ा सा बंद करेंगे, फिर चलाएंगे, फिर बंद करेंगे, फिर चलाएंगे। इस तरह से हम इसको ग्राइंड कर लेना है और अब ये बिल्कुल रेडी है, ठीक है।
थोड़ा सा टाइम लगेगा, एक से दो मिनट हम इसको ग्राइंड करेंगे। तो अगर आप वेट लूज़ करना चाहते हैं और उसी पर्पज़ से ये Protein Shake बनाना चाहते हैं, Mango Protein Shake, तो आप इसमें शुगर ऐड मत कीजिएगा। शुगर की जगह आप इसमें जो थोड़ा सा हनी डालना हो तो वो डाल दें, या फिर मैंगो से ही इसमें जो मीठापन आ जाता है वही काफ़ी होगा आपके लिए, जो लोग वेट लूज़ करना चाहते हैं। और ये वेट लूज़ के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, इसमें बहुत ही ज़्यादा हेल्दी चीज़ें डाली हुई हैं, तो ये आपको कोई नुकसान भी नहीं देगा और वेट भी लूज़ होगा। आप इसको रात में सोने से पहले खाने की जगह सिर्फ इसको पी के अगर आप सोते हैं तो भी आपके लिए बेहतर है। अगर आप ब्रेकफास्ट में दूसरी चीज़ें खाने के बजाय इस इसको पीते हैं, इसको खाते हैं, तो ये भी वो भी आपके लिए सही होगा। तो बहरहाल ये इतना हेल्दी है कि आप बच्चों को डेली दें, आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा नज़र आएगा, बच्चों का दिमाग तेज़ होगा, हेल्दी होगा। और आप इस मैंगो की जगह कोई भी इसमें फ्रूट इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी सीज़न में फ्रूट आता है आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा ये Mango Shake की रेसिपी। और यहाँ पे मेरे चैनल को Like करना बिल्कुल मत भूलिएगा, subscribe कीजिएगा मेरे चैनल को, साथ ही लगे बेल आइकॉन को ज़रूर दबाइएगा आने वाली रेसिपी को पाने के लिए। दुआओं में याद रखिएगा। फिर से मिलूंगी नेक्स्ट रेसिपी के साथ इंशाअल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Assalamualiekum warahematullahi barkatuho।